हे फ्रेंड्स, देखिए हम लेकर आ चुके हैं एक और कंपनी जिसमें कि 60 परसेंट की प्रोमोटर होल्डिंग है और लगभग 40 परसेंट की है पब्लिक होल्डिंग। तो इसको आज देखेंगे, लेते हैं कंपनी के बारे में, क्योंकि देखिए कंपनी जो है डेप्ट फ्री है, बिल्कुल डेप्ट नहीं है, कर्जा जीरो है बिल्कुल कंपनी के ऊपर, और सेल्स भी अब ग्रोथ करने लगी है इसकी। और उससे पहले लेकिन अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिए, क्योंकि ऐसी वीडियो हमारे चैनल पर आपको हमेशा मिलती रहती है। देखिए पहले जो है कंपनी के रिजर्व देखते हैं तो माइनस में है, लेकिन हाँ कर्जा बिल्कुल नहीं है कंपनी के पास, तो एक साइन अच्छा है कि कर्जा नहीं है ये। यहाँ हम देखिए अगर सेल्स ग्रोथ देखते हैं तो एक सौ सड़सठ परसेंट इस बार से बढ़ी है। पहले ये सब माइनस में होती थी, तीन साल में कुछ नहीं, और इस साल जो है एक सौ सड़सठ परसेंट से बढ़ी है। प्रॉफिट ग्रोथ में थोड़ा सा अभी भी नेगेटिव है, लेकिन स्टॉक का सी ए जी आर देखेंगे तो बहुत शानदार सी ए जी आर है छः सौ चौरानवे परसेंट का। कंपनी की देखिए सेल्स देखते हैं तो जो कभी जीरो हुआ करती थी 2018 में, वो अब बढ़कर 8 लाख की हो चुकी है। साथ ही साथ देखिए कंपनी जो है अब प्रॉफिट में भी आ चुकी है। जो कभी लॉस ही दिया करती थी या नो लॉस और नो प्रॉफिट में रहती थी, वो अब थोड़ा सा एक प्रॉफिट इसने कंपनी ने दिया है इस बार। इसके अगर कुछ कंपैरिजन देखते हैं तो देखेंगे Adani enterprises, Redington, Aegis logistic, Rain industry, तो ये कुछ बड़ी-बड़ी कंपनियां हैं जो इसकी कॉम्पिटिटर हैं मार्केट में। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं अगर किसी एक की भी इसने बराबरी की तो कितना रिटर्न आपको दे सकती है, बहुत शानदार रिटर्न दे सकती है। कंपनी ऑलमोस्ट डेप्ट फ्री है, कोई कर्जा नहीं है, पीछे आपको दिखाया था जीरो था, और डेप्टर डे हैं इक्कीस हज़ार एक सौ सत्तर दिन से बढ़े हैं ये, तो कोई इतनी बड़ी बात नहीं है, कोई कर्जा है ही नहीं तो कोई दिक्कत ही नहीं है। 126 करोड़ के मार्केट कैप वाली छोटी सी कंपनी, दो रुपये नवासी पैसे का share price है इसका भी, आठ रुपये बावन पैसे हाई और सैंतीस पैसे का लो है। बुक वैल्यू है तिरानवे पैसे की और बारह हज़ार छः सौ उनचास स्टॉक का पी है। लास्ट में देखिए देख लेते हैं कंपनी का नाम। कंपनी का नाम है B L S Infotech limited. तो ये जो है हमारी कंपनी है आज की। और देखेंगे आप B L S Infotech limited is an Indian based information technology यानी IT company है। The company engage in provide IT enabled service, IT से जुड़ी हुई सर्विस ये प्रोवाइड कराती है कंपनी। तो बहुत शानदार कंपनी का खैर एक बिजनेस मॉडल है। ये पहले जो है, पहले इसमें नहीं थी IT में, अभी आई है तब से ही प्रॉफिट कंपनी करने लगी है। तो देखिए दोस्तों, इन्वेस्ट करने से पहले आप एक बार अपने जो फाइनेंशियल एडवाइज़र हैं उनसे ज़रूर सलाह लीजिएगा, क्योंकि ये कोई एडवाइज नहीं है इन्वेस्टमेंट की। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।